सेकंड सेमेस्टर बीए सेकंड सेमेस्टर जितने भी है एए सीसी पेपर सीरीज बीका है और इसमें कूल 40 कॉस्टेन है नेको — चांसी हो गया हो फोड़ा तो कुल 40 कॉस्टेन है आपको समध या जाता है एक डेड़् घंक यहां पर बहुत से लोगों को क्वस्ट्ैन में यहां और भौट से लोगों हनी में ही ऑ दिखा रहा हूं और एक यह बात कर देख तो लेजिए आपको चार ओब्जेक्टिव दिये जाएंगे ठिक ना उसे में से और स्वरी चार ओप्शन दिये जाएंगे उसे में से सथी को चुदना होगा ओइस टिर्म क्या है किस के वल औपशैक्टिव होता है अलो औपशैक्टि वर आपको meat ुम और इस ओमार चार में ऐसे कोई एक तो देखे सबसे पहला क्या है और कॉस्चन को स्टाटिंग करने तक Capital बता दू कि जिसमें भी आपको डाउट लगे जिसमें भी चीस कोस्टेन में भी आप उसे एक पर गूगल में सर्च मार लिजीगा क्योंकि एई सी का पेपर हांडरीट परसेंट से और गूगल भी नहीं बता पाएगा गूगल कि किसी का बाप नहीं बता पाएगा ठीक ना गूगल अगर आप बुक पढ़ें तब ही आप एई से सी का पेपर को एड़ पूरा टूदे पॉइंट बता पाएंगे जी हां यही राइट एंसर है ठीक ना बुक पढ़ें तब ही आप इसका आंसर दे पाएंगे गूगल यह नहीं दे पाएगा क्योंकि यहां पर कोस्टन घुमा फ आले किसनी क्या था तो इसका अंसर होगा यहां पर टैंसले ने ठीक टैंसले द्वारा तो दूसरा कोस्टन क्या है परियावरन दिवस कब मना जाता है बिसो परियावरन दिवस या फिर परियावरन दिवस इन्वर्मेंटल डे कब मना जाता है तो पांच जून को पांच ज या इन में सभी तो इन में से सभी सामिल है ठीक ना अब इसको अगर आप गूगल में सर्च करेंगे तो गूगल इसका जवाब नहीं दे पाएगा क्योंकि गूगल उसी को जवाब देगा जो फैक्टली होगा ठीक ना जिसमें तैठ्थ होंगे देखिए चार नमर क्या है नि मिर्दा में ही मिल जाते हैं उसे बलते हैं जैवाब घटक ठीक उसके बाद हम देखते हैं फाइप नमबर कोश्चन तो प्माचवा कोश्चन क्या आता है कि ओजन के छेद्र के लिए जिम्मेदार परदूसक है ठीक क्या है क्लोरो फ्लोरो कारवन सी अपसी जो फिरिज से निकलता है एर कंडिशनर से निकलता है जो गयास निकलता है उसे क्या करते हैं सी अपसी क्लोरो फ्लोरो कारवन यही ओजन छेद्र का कारण है ठीक पाचवागा हो गया चठा देखिए निम्निखित में से कोन उर्जा का एक पारंपरिक सुरोत है उर्जा का पारंपरिक सु पराज सी गैसों के जोड़े ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन करते हैं, मतलब कि इन में से कौन से हैं जो ग्रीन हाउस प्रभाव सबसे ज्यादा उत्पन करते हैं, तो यहां पे होगा एंसर डी फोर का ठीक ना, यह क्या है, CFC यानि कि Chloro Fluorocarbon और SO2 यानि कि Sulfur Oxide यह सबसे ज़्यादा Greenhouse Gas उत्पन करते हैं Question मैं फिर से दिखा दू कौन सी Gas Greenhouse सबसे ज़्यादा उत्पन करती है ठीक इसका आर्थ यही है इस Question का 7 Number 8 Number Question चीनी किसका रूप है? चीनी इस आप गूगल में सर्च मार लेजिएगा अच्छे से ठीक ना? कार्बोहाइडरेट कार्बोहाइडरेट जिसमें भी आपको डाउट लगे कि यहां Question गलत हम बता रहे हैं तो आप प्लीज एक बार गूगल में सर्च मार लेजिएगा ठीक ना? देखे, नाइन में क्या बोल रहा है कि एस्कॉर्विक एसिड के रूप में किसे जाना जाता है तो बिटामिन C का रासानिक डाम होता है एस्कॉर्विक एसिड बिटामिन A का होता है रेटिनोल, बिटामिन B का होता है थाइमीन ठीक ना? बिटामिन C का होता है ascorbic acid और vitamin E का होता है take up for all ठीक ना अब देखिए 10 number COVID-19 जिसे coronavirus का जाता है कि उस मायन अवदी है मतलब कितने दिनों में पता चलता है तो किसी वेक्ति को इसको लक्षन maximum 14 दिन यानि कि 2 सप्ता ठीक इसका अंसर होगा 3 14 दिनों के अंदर उसे पता चल जाता है अगर आप note कर रहे हैं तो वीडियो को थोड़ा skip कर करके देखिएगा ठीक देखिए हमारी मान स्पेसियों को मजबूत बनाने के लिए निमनिखित में से किसका उप्योग किया जाता है तो किसका उप्योग किया जाता है इसमें थोड़ा confusion है वसा या protein आप अच्छे से एक बार चेक कर लिजे Google में लेकिन यहाँ पे टिक लगा है वसा पे 3 में ठीक लेकिन protein भी कही कहीं पे पुछा जाता है वह इस तो वास्तविक रूप में इसका उप्योग होता है calcium लेकिन यहाँ पे clearly नहीं बताया गया है मैं बता रहा था ना कि एक दो question इस परकार के होते हैं जिसमें आपको confusion की भरमार होगी इसमें से 11 number question उसी का एक हिस्सा है हमारी मास्पेशियो को मजूद बनाने के लिए इसका उप्योग किया जाता है इसका right answer होगा calcium लेकिन यहाँ पे protein answer दे सकते हैं ठेक ना आप इसे एक बार Google में search कर लिजेगा इसके लिए मैं sorry चाहता हूँ दिल से sorry चाहता हूँ ठेक ना देखिए निम्न में से कोन वर्सा के कारण में वर्सा के कारण में कोन महतपोर्ण भुमिका निवाता है तो यहां पर उत्तर हो जाएगा आपका वास्पी करण और संगहनन दोनों वर्सा में महतपोर्ण भुमिका निवाते हैं ठेक उसके बाद हम next question देखते हैं चलिए अब हमारा next question क्या आता है तेरे नंबर कॉस्चन भारत का च्छेत्रफल है तो कितना है 3.28 लाक तो इसका अंसर होगा 32.8 लेक यानि कि 32,87,263 किलोमेटर होता है भारत का च्छेत्रफल इस राउंड फिगर में 32.8 लाक वर किलोमेटर लिखा जाता है ठीक तो 2 हो गया इसका अंसर और एक बार देख लिए भारत का च्छेत्रफल ठीक तेरे नंबर अब 14 नंबर हम बात करते हैं भारत के किस राज को टाइगर अस्टेट के नाम से जाना जाता है तो मैद्य पर्देश को एमपी को ठीक टाइगर अस्टेट और गीर राष्ट उधान ह और भारत के सबस्चेश्जयादा राष्ट इए उधान अगर हम बात करें सबस्चेश्चनल पार्क किस राज में हैं तो मैद्य पर्देश में किटीक ऊंड़ेश में है एडिस उससे होता है तो यहाँ पे इंग्लिस में लिख दिया है एडिस मॉस्किटो तेख 15 आप देखे 16 नमबर देखे सेरी कल्चर सेरी कल्चर क्या है तो रेसम बनाने का बिज्ञान को न सेरी कल्चर कहा जाता है तो इसका अंसर हो जाएगा 3 17 नमबर देखे THIS kadar का अक्टूबर का परथम सब्ता यहनि के क्यी से साथ अक्टूबर तक वाइनीजीव सब्ता कब मना जाता है 17 यह ऑक्टूबर का परथम सब्ता 18 नमबर देखे CNG का फूल फोर्म क्या होता है तो CNG का फूल फोर्म मालूम होगा आपको लेकिन क्या करें उनिवर्सिटी लोग अच्छे से मेहनद नहीं करते हैं क्या होता यह जाए संप्राइपटिक गेस लेकिन HOW इसमें कुछ नहीं कर सकते यह आम को से बनता है किससे बनता है आपको मालूम ओन sun कागस बास और घास से बनते जितने भी पेड़ पोधे होते हैं ना उसी से बनते कागज ठीक तो बंबू एंड ग्रास इसका अंसर तीन हो जाएगा बीश नंबर में देखिए ग्रीन हाउस प्रभावस से पिर्थवी की सतह पर किस परकार का विकिरन फसा है किस परकार का इसे कंफ्यूजन है इसमें टेक गूगल पे मैंने काफी सर्च मारा इसमें कलियरली कोई उतर नहीं मिला तब मैं लास्ट में एक्स रे दे दिया जितने भी कॉस्चन है न मैं सार गां सार गूगल में सार्च मारा हूं भाई ठेक उसके बाद इंडिया को बता रहा हूँ और फि कि खाद से रंखळा की खाद से रंखळा की होना चाहिए उसका बोल पर खुशंट लेकины यह पर फूपर कोश्चिन नहीं दियों यह नहीं ठेंज अब द्फिए तो बाइस नमबर कॉश्चों क्या आता है पारिश्थिकी पिरामिड जो हमेशा सिधा होता पारिस्थिकी में 22 नंबर का हो गया है 23 नंबर देखिए 23 नंबर में क्या बोला जा रहा है global warming के संबन में green house प्रभवा का तात्परी क्या है तो global warming के संबन में क्या सीतल और नम होती प्रभवा तात्परी होती है नहीं warming का प्रभवा पढ़ता है द्धृनी मेंटर का उप्योग किसके मापा जाता है पतऊए है उसके बाद 25 का देखिए परियावरण सब्द का अर्थ क्या है तो personngen सब्ड का अर्थ यहां पर इतना लंबा चौडा जो एक नंबर का उतर दिया है यह premium सभी परिष्थितियों का कुल योग जो पिर्थिवी पर सभी जीव का जीवन और विकास है यही इसका उत्तर है परियावरन सब्द का अर्थ ठिक नेक्ट देखते हैं 26 नमबर नियूनतम तापमान रेज यानि कि 950 डिग्रीज सी वाली तापमान की सबसे ठंडी परत है कौन सी परत है सबसे ठंडी तो सबसे ठंडी परत है ट्रोप असपर यानि कि वायू मंडल और इसमें कंफ्यूजन है थर्मोस्पेर भी यानि कि सबसे क्यों सबसे ठंधा अस्तल कौन सा है उससे आप देख लिजी इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन में क्वेश्चन कितना है मैं बता दूपकर नमब ट्वेंटी सिक्स तो इसमें आप देख लिजी इसमें हिंदी नहीं दिया है यहाँ पर सारा का सारा इंगलि नाइट्रेट में रुपांतरन और फिर नाइट्रेट कहा जाता है क्या कहा जाता है आमोनिया का नाइट्रेट में रुपांतरन और फिर नाइट्रेट कहा जाता है क्या कहा जाता है इसका हो जाएगा नाइट्रिफिकेशन ठेक 3 इसका अंसर हो जाएगा 3 28 का वाई परदूसन होता है किस से होता है वाई परदूसन तो धुआ के कारण 28 का 3 29 नमर देखी यदि अपसिष्ट पदार्थ पीने के पानी के स्रोत को दूसित करते हैं तो यहाँ पे ते दिये हैं देख रहे हैं ना यही यह सरकारी स्कुल के काम यदि अपसिष्ट पदार्थ पीने के पानी के स्रोत को दूसित करते हैं तो तो निम्न में से कौन सी बिमारी फैल जाएगी कौन सी बिमारी फैल हैगी टाइफाइड ठीक ना जिसे आंत्रजवर भी कहा जाता है जिसमें आपका लिवर खराब हो जाता है यूरो यूट्रोफिकेशन का मतलब है यूट्रोफिकेशन का मतलब क्या है आंत्रिक पोसन के कारण जल के जल्य के साथ जल निकाई को भरना ठीक इसका अंसर होगा दो एक तिस नमर देखे 31 निम्न में से कौन भू जल संदूसन का परमुक कारण यानि कि भूमी जल संदूसन जमा करने का सबसे परमुक कारण क्या है तो यहाँ पे क्या है किरसी उतपाद लेंड फिट उसके बाद भूमी गत भंडार टैंक और उप्रोक्त में से तो उपरोक्त में से सही इसका अंसर होगा इसमें confusion होगा आपको जिसमें भी इस प्रशन में भी आपको जीजक हो महसूस हो ठीक ना उसे आप एक बार खुद से मेनद कीजिए परदुसन मुक्त उर्जा संसाधन है यानि किसमें परदुसन नहीं होता है तो इसका उत्तर हो ज से यानि क्यों बाहनों से ओटो मॉवाइल मतलव बाहन गाड़ी गाड़ी से सब ज्यादा सहर में परदुसन होता है बास सिंपल सा बात है चौनतिस नुमर देखिए कारबन मोनोक्साइड का सुत्र में बता दू सी ओ ठीक ना एक परदुसन है क्योंकि यहां ओटू के साथ अभीकरिया करता है और O2 के साथ अभीकरिया करके यह वरदूसन को फेलाता है इसलिए इसका अंसर हो जाएगा घृक ओ और च्बथी यानि के ओकसीजन के साथ अभीकरिया करता है कारबन मंोक्साइड चौनतिस का हो गया art 35 नाभर देखिये वनी करण के लिए आवश्चत् कम आधरता भी आउय सकने है जवरत है मिर्दा का सनरक्षा यानि कि 35 अवं 36 नमर देखे पारिश्थिकी एक पारिश्थिकी एक पारिश्थिकी तंत्र में उरजा का परवा होता है किस दिषा में सभी दिशा में, इसका अग्यात होता है, किसी भी दिशा में, परिष्टि की तंद्र में, और जा का परवाकिस दिशा में होता है, किसी भी दिशा में, ठीक, 36 का 1, उसके बाद देखी, 37, सबसे इस्थिर परिष्टि की तंद्र है, क्या है सबसे इस्थिर परिष्टि की अब कर नम क्या है महा सागर 37 का तीन उसके बाद इसमें आपको कन्फ्यूजन हो सकता है आप इसे सर्च मार डीजिएगा गूगल में आपकर मिलेगा तो अच्छी बात है महिंद्र तो सर्च मार के देख लिया नहीं मिला उसके बाद 38 का देखे 38 नंबर जंगल के बारे में न तो ये afar नहीं Karata Kollege गुमने आते हैं आर्थिक विकास प्रदान करता है यहां पर थोड़ा सा यहां कम्जौर पढ़ जाता है या फिर इन में से कोई नहीं तो दो टाह मैं यहां हो जाएगा छांसर एकनोमिक नहीं को फ Zoo Clinicr लिगनाइट, बिटूमिनिट, एंट्रासाइट, ठीक न, और एक होता है, एंट्रासाइट, बिटूमिनिट, लिगनाइट और पीट, ये किसके परकार है, कोईले के, कोईले के चार परकार होता है, जिसमें से तीन को यहाँ पर बताया गया है, ठीक, उन चालिस, चालिस में देखें, चालिस में क्या है, जल मंडल पर विकास गती वीदियों के परभाव का उधारन निमनिमे से कौन सा है, यानि कि जल मंडल पर विकास की गती वीदियों के परभाव का इफेक्ट जो है, उसका उधारन कौन सा है, तो इसका उधारन हो जाएगा जल परदूसन, आंसर क कोपी लिया और आपके लिए वीडियो बहुत मेहनत से बनाया दोस्त सच मता रहा हूं अगर वीडियो पसंद आया हो थोड़ा साभी आपको नौलेज मिला हो तो फिली चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बैल आइकन को प्रेस कीजिएगा और वीडियो को लाइक कर जिने जरूरत है इनकी वास्तवी जरूरत है ठीक ना तो ठैंक यू और फिर मिलेंगे एक नेक्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइप पढ़िए और अपने हग के लिए लड़िए और अपने स्वास्त का ख्याल रखिएगा क्योंकि जान है तो जहान है झाल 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 झाल